नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने दरअसल बड़ा फैसला लिया है। बता दें कि केंद्र की Modi सरकार ने कोलकाता की एक Rose TV चैनल के लाइसेंस को रद्द कर दिया है। दरअसल इस News चैनल पर आरोप है कि ये News चैनल लगातार प्रोपेगेंडा फैला रहा था। इसी के साथ ही सूत्रों के हवाले से ये भी खबर आ रही है कि ये जो News चैनल है दरअसल mamata banerjee के करीबी बिजनेसमैन का था, जिसकी वजह से लगातार इसमें mamata banerjee के फेवर में News दिखाई जाती थी। जिसके बाद केंद्र सरकार के द्वारा यह बड़ा फैसला लिया गया और इसके लाइसेंस को रद्द कर दिया गया है। इसके साथ ही इस पर मनी लॉन्ड्रिंग और धोखाधड़ी से जुड़े कई मामले भी जो है वो शिकायत भी सामने आई है इन मामलों को लेकर के। बता दें कि केंद्र सरकार ने मुख्यमंत्री mamata banerjee के पक्ष में नाम लिए बगैर उनके करीबी माने जाने वाले कोलकाता के एक जाने माने उद्यमी का Rose TV चैनल का लाइसेंस रद्द कर दिया है। बता दें कि वही नेता प्रतिपक्ष शुभेंदु अधिकारी ने शनिवार की शाम ट्वीट कर इस फैसले का स्वागत भी किया है। बता दें, दरअसल देखने को मिला है कि News एरिना ने बाकायदा इसको लेकर के पूरा डिटेल बताया है और ट्वीट करके लिखा है कि सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने एक ऐसी मीडिया कंपनी का लाइसेंस रद्द कर दिया है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन उसके करीबी सहयोगी का विज्ञापन राजस्व सबसे अधिक था। संयोग से दोनों ही संगठनों का संबंध कोलकाता से है। इनकी कंपनियों पर ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स ने छापा मारा था। एक का मुख्यमंत्री से गहरा नाता भी था। जांच में सैकड़ों करोड़ों रुपए के फर्जी चालान के साथ-साथ मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप भी पाए गए हैं। राज्य की सत्ता में बैठी सरकार द्वारा निजी कंपनियों को लाभ पहुंचाने के लिए घूस लेने का एक उदाहरण है। एक और तथ्य जो आपके होश उड़ा देगा वो ये है कि इस मीडिया कंपनी का कोई कार्यालय ही नहीं है, यानी कि इस मीडिया चैनल का कोई दफ्तर ही नहीं था आज तक, कोई तकनीकी कर्मचारी नहीं था और ना कोई लीज लाइन नहीं थी, फिर भी इसे बड़े पैमाने पर विज्ञापन मिल रहा था। ये बेहद आश्चर्य करने वाली बात है कि जिस कंपनी को बनाया गया है उसका ना तो दफ्तर है कोई, ना तो उसका कोई कर्मचारी है। इसके बावजूद इस कंपनी को भर भर के विज्ञापन मिल रहे थे। आपको बता दें कि संयोग से 26 फरवरी 2018 को केनरा बैंक ने कोलकाता की एक कंपनी के खिलाफ 81 करोड़ की धोखाधड़ी का आरोप लगाया। इसके बाद 1 मार्च को सीबीआई ने 515.15 लाख रुपए की बैंक धोखाधड़ी के मामले में कैनरा बैंक और पंजाब नेशनल बैंक समेत 10 बैंकों के कस्टोडियम को गिरफ्तार किया था। वहीं एक रिपोर्ट के मुताबिक ये भी पता चलता है कि Rose TV के मालिक कंपनी के तीन निदेशकों में से एक निदेशक मोजो कम्युनिकेशन प्राइवेट लिमिटेड नाम की एक अन्य कंपनी में भी निदेशक हैं, जिनमें अन्य निदेशक बरखा यादव नाम की एक महिला शामिल है। ये चैनल उसी परिसर से संचालित होता है जिस कंपनी के पास कोलकाता टीवी है, यानी कि ये जो Rose TV है दरअसल कोलकाता टीवी वाले परिसर से ही संचालित किया जाता था। यानी कि ये बात तो पुष्टि हो गई है कि इस कंपनी का कोई दफ्तर नहीं था, कोई कार्यालय नहीं था, कोई एम्प्लॉयज़ नहीं थे। इसके बावजूद इस कंपनी को और इस टीवी चैनल को भर भर के विज्ञापन मिलते थे और लगातार ये mamata banerjee के पक्ष में News दिखाया करता था और साथ ही साथ देखने को मिलता था कि लगातार प्रो mamata को लेकर के इसकी News होती थी। इस तरीके का दावा किया जा रहा है। फिलहाल जब से ये खबर सामने आई है तब से कई सारे लोग हैं सोशल मीडिया पर जो कि ये कह रहे हैं कि अब अगली जो बारी है वो दरअसल उन News चैनलों पर भी एक्शन लेना चाहिए जो कि लगातार प्रोपेगेंडा फैलाने का काम करते हैं, झूठी खबरें चलाने का काम करते हैं और कुछ तो ऐसे होते हैं जो कि फैक्ट चेक के नाम पर गलत खबरें ही प्रसारित करते हैं। तो ऐसे लोगों को भी लेकर के यहाँ पर कार्रवाई करनी चाहिए और जिस तरीके की कार्रवाई यहाँ पर देखने को मिला है Rose TV चैनल को लेकर के, उसी तरीके की कार्रवाई इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग डिपार्टमेंट को लेनी चाहिए। आपको बता दें कि तमाम लोगों ने यहाँ पर कई सारे चैनल का नाम लिया है जिसमें कारमा, वायर, क्विंट जैसे कई नाम शामिल हैं और लोगों का कहना है कि इन सब में भी एक्शन लेना चाहिए क्योंकि लगातार ये प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश करते हैं और ये वैसे News चैनल हैं जो कि कहीं ना कहीं एक खास समुदाय को प्रभावित करने का काम करते हैं। फिलहाल जिस तरीके से mamata banerjee को लेकर के ये News चैनल खबरें प्रकाशित करता था तो mamata banerjee की छवि और साथ ही कोलकाता की इमेज को अच्छा दिखाने की कोशिश करता था, लेकिन जबकि सच्चाई अगर देखें हम तो फिलहाल mamata banerjee के शासनकाल में बंगाल में बवाल मचा हुआ है। चाहे बात हम रामनवमी के दौरान की करें या फिर अभी आने वाले चुनाव को लेकर के करें, हर समय की जो स्थिति होती है बंगाल में वो किसी से छुपी नहीं है। किस कदर बंगाल जलता है और कैसे जो जनता है उन्हें तमाम परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आपको बता दें कि दिन दिहाड़े वहां पर कई सारी हिंसक घटनाएं भी देखने को मिलती है। कभी-कभी तो स्थिति ऐसी भी हो जाती है कि जो जनता है वो पुलिस पर ही हावी हो जाती है। फिलहाल जिस तरीके से ये खबरें लगातार सामने आती हैं कोलकाता की, तो इसको लेकर के हमेशा से ही जो वहां के विपक्ष के नेता हैं, BJP के नेता हैं, उन्होंने कई बार ये मांग की है केंद्र सरकार से कि बकायदा वहां पर केंद्रीय फोर्स की तैनाती करनी चाहिए और साथ ही राष्ट्रपति शासन लागू कर देना चाहिए, क्योंकि mamata banerjee तो ठीक से Bengal को संभाल नहीं पा रही हैं। आए दिन वहां पर हिंसक घटनाएं देखने को मिलती है, जनता वहां पर बेहद परेशान है। अभी हाल ही की अगर बात की जाए तो वहां पर Bengal में बवाल मचा हुआ है और इन तस्वीरों को कहीं ना कहीं नेशनल लेवल पर छुपाने की कोशिश की जा रही है ममता सरकार के वजह से। बता दें कि mamata banerjee लगातार केंद्र सरकार पर आरोप लगाती रहती हैं और वहीं दूसरी ओर देखने को मिल रहा है कि 2024 को लेकर के विपक्ष भी तमाम तैयारियां कर रहा है, जिसमें mamata banerjee की पार्टी TMC भी शामिल है और विपक्ष के साथ TMC जो है वो अहम रोल अदा कर सकती है। लेकिन इससे पहले अगर हम mamata banerjee के ही शासनकाल पर नजर डालें तो ये किसी से नहीं छिपा है कि mamata banerjee के शासनकाल में आज Bengal की स्थिति क्या है। वहां पर किसी भी जनता से अगर ये पूछा जाए कि वहां पर सरकार की क्या कंडीशन है या फिर राज्य में शांति व्यवस्था कैसी है, तो शायद कोई व्यक्ति बोलने से भी कतराएगा, क्योंकि वहां पर लोगों को खौफ भी इतना ज्यादा है कि वो सरकार के खिलाफ बोल भी नहीं सकते। तो ये mamata banerjee की जो तस्वीरें हैं कोलकाता को लेकर के, जिस तरीके के उनके शासनकाल का तरीका है, इसको लेकर के कई बार सवाल उठे हैं। लेकिन mamata banerjee हैं जो कि दूसरे स्टेट को लेकर के, केंद्र सरकार को लेकर के हमेशा उन्हें घेरती हुई नजर आती हैं, हमेशा उन पर आरोप लगाती हुई नजर आती हैं। फिलहाल जिस तरीके से Rose TV को लेकर के बड़ी कार्रवाई देखने को मिली है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर के द्वारा, तो इसको लेकर के तमाम लोग सराहना कर रहे हैं और लोगों का कहना है कि इस तरीके के चैनल जो कि खासकर प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश करते हैं और झूठ को सच साबित करते हैं और सच को झूठ साबित करके दिखाने की कोशिश करते हैं, जनता को भड़काने का प्रयास करते हैं, जनता को गुमराह करने का प्रयास करते हैं, तो ऐसे भी टीवी चैनल्स पर बैन लगाना चाहिए, इनके भी लाइसेंस को रद्द कर देना चाहिए। आपको बता दें कि जिस तरीके से ये कोलकाता टीवी के परिसर में ही ये चैनल संचालित हुआ करता था, Rose TV, इसको लेकर के सरकार ने इसका लाइसेंस रद्द कर दिया है। आपको बता दें दरअसल ये जो Rose TV चैनल है वो ममता सरकार के बेहद करीबी बिजनेसमैन का चैनल था और इसको लेकर के कई सारे सवाल, कई सारे शिकायत लोगों के द्वारा की जा रही थी, जिसके बाद ये फैसला Modi सरकार के द्वारा लिया गया। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।